everyone good morning कैसे हैं मेरे shining star तो बच्चों कल आपने क्या किया था कल आपने my alphabet hunt book में page number 39 G alphabet complete किया था आज हम करेंगे notebook में work G for grapes, G for girl, G for gate, G for ganesha, G for god, G for gumboot, G for gloves तो बच्चों आज सबसे पहले मैं आपको board पर G alphabet लिखना सिखाऊंगे उसके बाद हम करेंगे notebook में work मैंने क्या बनाया है, G for guitar, है ना, यह instrument है जो कि मेरे बच्चों का favorite है, G for gloves तो बच्चों G alphabet हम कैसे लिखते हैं, C, C पहले हम बनाएंगे, उसके बाद आप जाएंगे, small सा उपर जाएंगे, फिर आप sleeping line, standing line फिर से C alphabet, small सा curve बनाएंगे, sleeping line, standing line, half standing line, तो अब हम करेंगे notebook में work तो बच्चों आज हम करेंगे notebook में G alphabet, तो आज आपको activity कौन से बनानी है, G for guitar and G for gloves क्योंकि इसकी जो guitar की wire होती है, वो sharp होती है, जिससे हमारी fingers cut जाती है, तो हम इसको gloves के साथ, या इसके उपर एक, वो sport के लिए होता है, plastic का, उसको पहन के ही हमें इसको बचाना चाहिए, तो मैंने इसको gloves के साथ बनाया है, guitar, अब हम लिखेंगे, G alphabet, अब हम start करेंगे, इस को भी हमने notebook में कैसे लिखना है, C alphabet, second line पर फिर हम बनाएंगे sleeping line, standing line, यह हम बनाएंगे three lines में, ऐसे ही आपको यह work complete करना है, मैंने आपका देखा था, जब आपने G alphabet किया था, कुछ बच्चों को G alphabet आता है, तो आप यह easily कर लेंगे, क्यूंकि आपने इसमें curve वाले पहले आप कर चुके हैं, C alphabet कर चुके हैं, तो बच्चों ऐसे ही आपका यह work complete हो जाएगा, आप बच्चे activity ज़रूर ready करेंगे, क्यूंकि इसे बच्चों को अच्छे से alphabet जो है, वो अच्छे से, समझ में आ जाता ह है कि हमने G alphabet guitar से बनाया था और gloves के साथ बनाया था, तो ओके बच्चों अब हम करेंगे second work